तो सबसे ज़्यादा बुद्धि इसी सरकार को है और बाकी देश के इतने इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे लोग और जो प्रोड्यूसर्स हैं उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है। वो एक तरह से किसानों को बंधुआ मजदूर बनाना है, उसकी ज़मीन छीनना है, ये विधेयक का मतलब है। जैसे अभी हमारे एक साथी कह रहे थे ना कि रिलायंस वाला आया था, आओ जी ले लो जी, ले लो जी, फ्री ऑफ कॉस्ट ले लो, ले लो, सब फ्री में बट रहा है।
जी।
तो पहले ओपीएम की तरह चस्का लगा दिया फ्री का कुछ, जैसे चाइना को चस्का लगाया था ना अफीम का, तो उस अंग्रेज़ों ने लगाया था, तो इन्होंने पहले फ्री का चस्का लगा दिया तो सब लोग चले गए। तो कंपटीशन में जितने कॉम्पिटिटर थे आउट हो गए। जब ये अकेले बच गए, इसी को बोलते हैं मोनोपोली, कैपिटलिज्म का मोनोपोली। तो अब कह रहे हैं तीन सौ निन्यानवे दो जी, तो चार सौ निन्यानवे दो जी। तो उसी तरीके से लॉलीपॉप दिखा रहे हैं, बोले कि नहीं नहीं, जो एमएसपी है उससे हम ज़्यादा पैसा दे रहे हैं। पहले कब तक?
लगातार बोल रहे हैं कि जनता को भी इस किसानों के आंदोलन में आना चाहिए। किसानों के आंदोलनों में ज-, आम जनता का क्या काम, वह बताएं।
<laughs> बड़ा दिलचस्प सवाल है। तो किसान आम जनता नहीं है और आम जनता किसान नहीं है।
जी। जी।
देश तो सब लोगों से मिलकर बनता है ना।
जी।
किसान जो अगर खेती करना बंद कर दे तो आम जनता खाएगी क्या? ये राजे महाराजे खाएंगे क्या?
जी।
तो किसान अन्नदाता है।
जी।
हम लोग यहाँ बैठ के पढ़ते लिखते हैं और वो अनाज नहीं उपजाए तो खाएंगे कैसे?
जी।
तो जो न्यायसंगत बात है उसके पक्ष में और अत्याचार के खिलाफ इस देश के तमाम लोगों को जो है आगे आना चाहिए।
जी। जी। जी।
अब ये सवाल उलट दीजिए, अब बोलें कि राजे महाराजे हटा के अंग्रेज हुकूमत की तो आम जनता क्यों लड़ी?
जी।
गुलामी थी ना।
जी।
तो ये अभी पूंजी की गुलामी चल रही है।
जी।
ये जो भाजपा सरकार है, इसका नारा है जय धनवान, न जय जवान, न जय किसान, न जय संविधान, जय धनवान।
जी। जी। जी।
तो सारे लोगों को ये समझिए एक तरह से ये पूंजी से मुक्ति के लिए लड़ाई है।
जी।
आप, आप जितने आपने स्कीम बनाए हैं, लेबर लॉ बनाए हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाए हैं, उससे आप बताइए तो किस किस को फ़ायदा होगा जरा सा।
जी।
सारे कंपनीज के हवाले कर रहे हैं, ये कंपनी राज फिर से वापस आ रहा है।
जी। जी।
इसलिए कि सिर्फ आम जनता नहीं, तमाम बुद्धिजीवी, वकील, फिल्म स्टार, तमाम ऐसे लोगों सबको जो है किसानों के समर्थन में आना चाहिए।
जी। अ, ल-, बताया जा रहा है कि इस विधेयक को आने से किसान कहीं ज़्यादा मजबूत होगा।
नहीं नहीं, ऐसा है तो मजबूत होगा तो इतने, अ, हज़ारों हज़ार लोग जो है सड़क पे हैं।
जी।
तो सबसे ज़्यादा बुद्धि इसी सरकार को है और बाकी देश के इतने इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे लोग और जो, अ, प्रोड्यूसर्स हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है।
जी। जी।
आप उस कि-, किसानों की ज़मीन, पहले आपने इंडस्ट्री और बैंकों का पैसा पूंजीपतियों के हवाले किया, अब किसानों से पूरे भारत की ज़मीन छीन कर और पूंजीपतियों के हवाले करने जा रहा है, ये फ़ायदा होने वाला है।
जी। जी। जी।
अब जैसे नोटबंदी हुआ था तो क्या कहे थे ना कि सबका एकदम पूरा रातों रात सोने की चिड़िया उड़ जाएगी, कहाँ गई?
जी।
जीएसटी लागू किया एकदम देखिए, हम्म, आप तो कह रहे थे पंद्रह लाख भी देंगे दो करोड़ रोजगार भी देंगे। तो ये गप्पा झूठा सरकार है ये जो बोलती है उसका उल्टा करती है ये।
जी।
सबका साथ सबका विनाश कर दिया।
जी।
तो ये जो है ये समझना पड़ेगा और किसानों के पक्ष में देखिए सब आपको बार बार हम ये मुहिम चला रहे हैं संविधान बचाओ देश बचाओ।
जी।
तो संविधान कोई किताब खाली नहीं है वो लोग के लिए है लोगों के लिए है। संविधान बचेगा तो लोग भी बचेंगे संविधान नहीं बचेगा तो इसी तरह पूंजीपतियों के गुलामी में सब एक तरह से कंपनी राज होगी।
जी। हाँ, बताया जा रहा है मोदी जी ने खुद आकर बोला है कि कहीं ज़्यादा गंगा जल से भी ज़्यादा पवित्र है ये वाला विधेयक।
पहले गंगा जल को ही पहले साफ कर लेना पूरा मोदी जी।
जी।
हाँ, गंगा को ही पहले साफ कर लें।
जी।
हज़ारों करोड़ रुपए खर्च हो गए अभी तक साफ नहीं हुई गंगा।
जी।
हम्म। तो ये जो मेटाफर यूज करते हैं राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद गंगा जल पाकिस्तान कपड़े से लोगों को पहचान लेते हैं।
जी।
तो वहाँ कितने लोग हैं कपड़े ये सब जो है ना ये गोलीबाजी है और कुछ नहीं है। ये कैसे पवित्र है आप आइए बहस कीजिए ना उस पर। हमने तो देखा है पढ़ा है उसके बारे में। वो एक तरह से किसानों को बंधुआ मजदूर बनाना है उसकी ज़मीन छीनना है ये विधेयक का मतलब है। जैसे अभी हमारे एक साथी कह रहे थे ना कि रिलायंस वाला आया था आओ जी ले लो जी ले लो जी फ्री ऑफ कॉस्ट ले लो ले लो सब फ्री में बट रहा है। तो पहले ओपीएम की तरह चस्का लगा दिया फ्री का कुछ जैसे चाइना को चस्का लगाया था ना अफीम का तो उस अंग्रेज़ों ने लगाया था तो इन्होंने पहले फ्री का चस्का लगा दिया तो सब लोग चले गए। तो कंपटीशन में जितने कॉम्पिटिटर थे आउट हो गए। जब ये अकेले बच गए इसी को बोलते हैं मोनोपोली कैपिटलिज्म का मोनोपोली। तो अब कह रहे हैं तीन सौ निन्यानवे दो जी तो चार सौ निन्यानवे दो जी। तो उसी तरीके से लॉलीपॉप दिखा रहे हैं बोले कि नहीं नहीं जो एमएसपी है उससे हम ज़्यादा पैसा दे रहे हैं। पहले कब तक? तो जब जब भंडार मंडी बंद हो जाएगी ख़त्म हो जाएगा डिमोलिश हो जाएगा तब पूंजीपति सब जो है कहेगा कि नहीं अब हम ऐसे करेंगे।
जी।
समझ रहे हैं मेरी बात? तो ये बात है।
प्रोफेसर बताया जा रहा है किसानों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं कुछ लोग।
नहीं नहीं ऐसा है जब ये सरकार में नहीं थे तो इनको कौन भ्रमित कर रहा था? प्याज का माला लेके या गैस का सिलेंडर लेके पूरा सारे इनके नेता सब रोड पे बैठे थे इनको कौन भ्रमित किया था?
जी।
मतलब दलित आंदोलन करे तो वो भी दिग्भ्रमित है मुस्लिम के सवाल हो वो भी दिग्भ्रमित है एनआरसी में बहस हो वो भी तो सबसे ज़्यादा बुद्धि इन्हीं को है। तो कितना नोबेल प्राइज पाए हैं ये? इनके जितने थिंक टैंक हैं इकोनॉमिस्ट है जरा बताएं निकालें कि सबसे ज़्यादा बुद्धि इन्हीं की है। इनकी मति, मति भ्रष्ट हो गई है। इनका बुद्धि आ रहा है मनुस्मृति से इनका बुद्धि भारत के संविधान से नहीं आ रहा है। तो ये कहने सबको बुद्धि नहीं है मोदी जी का डिग्री अभी पता ही नहीं है उनको सबसे ज़्यादा बुद्धि है। ये लोकशाही की त्रासदी भी है कि जिनके वोट पे आते हैं तानाशाह उन्हीं को कुचलते हैं सबसे पहले। किसानों के इतना अब छः साल तो हो गया सात साल होने जा रहा है।
जी।
बता दीजिए कि कब इस सरकार के खिलाफ आंदोलन नहीं हुआ।
जी। आ, सरकार बोल रही है कि इससे किसान कहीं ज़्यादा मजबूत होगा इस विधेयक के आने से।
है।
सोने की चिड़िया होगी, सोने की चिड़िया उड़ेगी, खेत में सोना उपजेगा, हम्म, सब जय जय होंगे। देखिए ये जारगन्स जो है ना, ये गपबाजी से नहीं चलता है देश। इतने पूरे देश भर में लोग आंदोलित हैं, सारा मीडिया किसी को टेररिस्ट घोषित करने में लगा है, किसी को कुछ करने में लगा है, तो मेन स्ट्रीम से तो हम लोग बात भी नहीं करते हैं। तो कैसे फ़ायदा होगा? आप बैठिए ना, मिले क्यों नहीं किसान नेताओं से? तो कभी डिफेंस मिनिस्टर इस पर स्टेटमेंट दे रहे हैं, कभी होम मिनिस्टर दे रहे हैं, जो जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर कहाँ हैं? ये बताइए ना, ये कैसे फ़ायदा? बहस कीजिए इस पर, राष्ट्रीय बहस हो। पार्लियामेंट में आपने बहस करवाई, राज्यसभा में हेरा फेरी करके आपने इस, इस बिल को पास करवाया, हम लोगों ने देखा था। हुँ? तो ये एक नंबर था। जैसे जीएसटी से कितना फ़ायदा हुआ लोगों को, नोटबंदी से कितना फ़ायदा हुआ, खूब हुआ। न्यू एजुकेशन पॉलिसी से फ़ायदा होगा, लोग स्कूल कॉलेज जाने से वंचित हो जाएंगे। उसी तरीके से किसानों को फ़ायदा होने वाला है अगर उनकी बात को माने तो।
मैं वापस अपने पहले वाले सवाल पर आऊँगा, जनता क्यों उतरे इस किसानों के आंदोलन पर, वह वह बताएं, क्योंकि वह आंदोलन कोई जनता तो नहीं हो रहा, जनता आराम से घर में है, जनता को कहाँ परेशानी है इस आंदोलन से?
इस देश इस देश को बचाने के लिए। नहीं नहीं, जनता जनता कोई अमूर्त, हम लोग क्या है, हम लोग जनता नहीं है।
जी।
बोल रहे हैं तो हज़ारों लोग सुन रहे हैं ना, इसलिए कि देश को बचाना है भाई, एग्रीकल्चर को बचाना है, संविधान को बचाना है, आने वाली पीढ़ियों को बचाना है।
जी। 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 जी।
लोकतंत्र खत्म होने का मतलब ये नहीं ना कि हवा में ऐसे उड़ जाएगा, सारे संस्थाओं को
सरकार पे क्यों नहीं है विश्वास?
नहीं है, वो सारा जन विरोधी काम करती है तो विश्वास कैसे करेंगे? ये संविधान हमको हक देता है कि हम सरकार पे विश्वास करें या ना करें, और संविधान के दायरे में रहकर हम जितना चाहें अपनी आवाज़ उठाएंगे।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।